एपी एमसी याने हमारी मंडियों को ले करके हमने कानून में क्या किया है हमने कानून में किसानों को आज़ादी दी है नया विकल्प दिया है अगर देश में किसी को साबुन बेच रहा हो तो सरकार ये तय नहीं करती कि सिर्फ इसी दुकान पर बेच सकते हो अगर किसी को स्कूटर बेच रहा हो तो सरकार ये तय नहीं करती कि सिर्फ इसी डीलर को बेच सकते हो लेकिन पिछले 70 साल से सरकार किसानों को ये जरूर बताती रही है कि आप सिर्फ इसी मंडी में अपना अनाज बेच सकते हो मंडी के अलावा किसान चाहकर भी अपनी फसल कहीं और नहीं बेच सकता था नए कानून में हमने सिर्फ इतना कहा है कि किसान अगर उसको फाइदा नजर आता है तो पहले की तरह जाके मंडी में बेचे और बाहर उसको फाइदा होता है तो मंडी के बाहर जाने का उसको हक मिलना चाहिए उसकी मर्जी को क्या लोग तंद्र में मेरे किसान भाई को इतना हक नहीं हो सकता है अब जहां किसान को लाब मिलेगा वहां वो अपनी उपज बेचेगा मंडी भी चालू है मंडी में बेखा करके बेच सकता है जो पहले था वो भी कर सकता है किसान की मर्जी पर करेगा बलकि नए कानून के बाद तो किसान ने अपना लाब देकर अपनी उपज को बेचना शुरू भी कर दिया है